आज हम कुछ ऐसे facts की बात करेंगे जिन्हें सुनने के बाद आपके माइंड में बस एक ही शब्द उठेगा और वो है वाओ। सबसे पहले हमारे ब्रेन से उठ रही आवाज़ के हिसाब से हमारी बॉडी के बाकी सेल्स रिएक्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा जब डर लगता है तो सूसू आने लगता है, या किसी को डर की वजह से और खुश होने की वजह से भी पेट में गुड़गुड़ होने लगती है। तो ये यही निशानी है कि हमारे ब्रेन के सोचने के तरीके से हमारे सेल्स काम करते हैं। सेकंड है हंसना और दूसरों को हंसाना। ये एक स्वस्थ दिमाग की निशानी होती है। यानी जो लोग बहुत अपसेट रहते हैं या बहुत रूड होकर बात करते हैं, इसका मतलब है वो अंदर से खुश नहीं है या उनका ब्रेन हमेशा ही उन्हें नेगेटिव thoughts सोचने पर और बोलने के लिए फोर्स करता रहता है। इसलिए अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो अपनी थिंकिंग को बदलो और हंसने हंसाने की तरफ खुद को लेकर जाओ, फिर आप अपनी लाइफ में एक बहुत बड़ा बदलाव महसूस करेंगे। थर्ड है, अगर आप किसी के साथ हो और अगर आपको उबासी आने लगे तो इसका मतलब है आप उसके साथ कंफर्टेबल फील कर रहे हो, क्योंकि अगर आप कंफर्टेबल नहीं होते तो आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहते। अब ऐसा मत सोचना कि आप बहुत थके हुए हो, नींद आ रही है और फिर भी उबासी नहीं ले रहे कि सामने वाला गलत ना सोचे, तो ये सब सोचने की जरूरत नहीं है। बात बस ये है कि जब ऐसा कुछ भी ना हो और आप बस रिलैक्स महसूस करें और फिर किसी के साथ ऐसे ही उबासी आने लगे तो इसका मतलब है आप उनके साथ कंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं। और फोर्थ है, अगर किसी की आंख से आंसू राइट साइड से गिरता है तो इसका मतलब है वो खुशी के आंसू है, और लेफ्ट से गिरता है तो इसका मतलब है वो दर्द के आंसू है। और फिफ्थ है, आपका कपड़ा पहनना सिर्फ ये नहीं दिखाता कि आप कैसे लग रहे हैं, बल्कि कई बार आप कपड़े ऐसे पहनना पसंद करते हो जो आपके मूड को शो करते हैं। जैसे आपका मूड खराब होगा तो आप बहुत ब्यूटीफुल कपड़े पहनने पर ज़्यादा ध्यान नहीं दोगे और कुछ भी पहनना पसंद करोगे, पर अगर आपका मूड मस्त है तो आप ज़रूर कुछ अच्छा पहनने पर या अपना फेवरेट कलर पहनने पर फोकस करते हो। सिक्स्थ है, एक नेगेटिव thoughts पांच पॉजिटिव thoughts पर भारी पड़ जाता है। यानी अगर आपका पूरा दिन बहुत मस्त गया और शाम को कुछ गलत हो गया तो आप पूरा दिन भूल जाएंगे और बस वो शाम वाली बात याद रखेंगे। या अगर सुबह कुछ गलत होता है और पूरा दिन बहुत अच्छा जाता है तो आप किसी को अपने दिन के बारे में बताते हुए सबसे पहले वही बात बताओगे जो सुबह गलत हुआ था। यानी हमारा ब्रेन पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव बात को याद रखता है, इसीलिए आपको इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। सेवन्थ है, पचहत्तर परसेंट लोगों को ऐसा लगता है कि उनके बनाए खाने से ज़्यादा दूसरे के हाथ का फूड टेस्टी बनता है, या ऐसा समझो कि उन्हें अपने हाथ के खाने से ज़्यादा दूसरे के हाथ का बना खाना ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे आपको खाना बनाना आता है या नहीं, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। एट्थ है, हम में से बहुत सारे लोग सिर्फ उन्हीं बातों पर बिलीव करना चाहते हैं जो वो पहले से जानते हैं। जैसे आपके घर में बूढ़े लोग होंगे तो जब आप उन्हें कुछ बताने की कोशिश करते हो तो वो आपकी बात से एग्री नहीं करते, बल्कि अपने माइंड में बनी बातों को आपको मानने के लिए बोलते हैं। फिर चाहे आप कितनी भी research करके उनके सामने सच को लेकर आओ, पर वो कभी आपकी बात नहीं मानेंगे। वो वही बात मानते हैं जो उन्हें लगता है कि मुझे माननी चाहिए या जो उनके विचारों से मैच करेगी। अब ये तजुर्बे की वजह से भी हो सकता है और उन्हें किसी भी बात पर बिलीव करते रहने की वजह से भी।
नाइन्थ है, किसी research से ये सामने आया कि एक चालीस साल के बाद के इंसान को उनकी यादों से छेड़खानी करके कुछ भी एग्री करवा सकते हैं। जैसे research में ये पाया गया कि अगर किसी को ये बताया जाए कि तुमने अपनी यंग एज में ये चीज़ की थी जिससे किसी को हर्ट हुआ था, जैसे कुछ ऐसा करना जिसका अफसोस उसको आज भी है पर वो किसी को बता नहीं सकता, तो ये चीज़ भले ही उन्होंने ना की हो मगर बातों से उन्हें ये बिलीव दिलवाया जा सकता है और वो एग्री भी करते हैं। ये शायद कई बार ऐसा भी होता है कि आप अपने ऊपर लोड लेना नहीं चाहते और बस हाँ में हाँ मिला देते हैं। और टेंथ है, जब हम ऐसा बोलते हैं कि मैं ये करूँगा या ये कर सकता हूँ, तो इस बात में इतनी पावर नहीं होती जितनी पावर आपको तब मिलती है जब कोई आपकी बात के बाद ये कहे कि तुम कर सकते हो और मुझे यकीन है तुम ज़रूर कर लोगे। इसको कहते ही आपको अपने अंदर से दुगनी पावर फील होती है। इलेवेंथ है, आप जो भी सपने में देखते हो वो ज़्यादा मिस्टीरियस और सही डायरेक्शन देने वाला होता है, बजाय इसके कि आप किसी कॉन्शियस थॉट को अपने अंदर लेकर घूम रहे हो। यानी आपके जो थॉट हैं कि मैं वहां जाऊंगा या लाइफ में ये करूंगा, पर सपने में आपको कुछ दिख रहा है तो सत्तर परसेंट सपने में कुछ ऐसा राज छिपा होता है कि आपको उसे पकड़ना चाहिए और उसे डिकोड करके अपनी लाइफ में अप्लाई करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को तो अपने सपने तक याद नहीं रहते, लेकिन कुछ चीज़ है जो याद रह जाती है, वो आपको अप्लाई करके देखना चाहिए। ट्वेल्थ है, डर वाली मूवी देखना या हॉरर मूवी देखना हमारे लिए अच्छा होता है। यानी जब आपके ब्रेन को ये पता हो कि आप रियल डेंजर में नहीं हो और साथ ही आपको डर भी महसूस हो, तो हमारा ब्रेन एक तरह की एक्टिविटी प्ले कर रहा होता है। थर्टींथ है, एक बार ये research हुई कि एक ग्रुप को कुछ भूखमरी से मरे हुए लोगों के बारे में बताया गया। जैसे एक ग्रुप को एक बच्ची के बारे में बताया, दूसरे ग्रुप को कुछ लोगों के बारे में बताया और तीसरे ग्रुप को एक बच्ची और कुछ लोगों के बारे में बताया गया कि कुछ लोग भूख से मर रहे हैं और उनसे कहा कि आप कुछ पैसे डोनेट कर दीजिए और साथ ही ये लिख कर दीजिए कि आपने वो पैसे किसके लिए डोनेट किए हैं। बाद में जब लोगों ने पैसे डोनेट किए तो एक छोटी बच्ची के लिए सबसे ज़्यादा पैसे आए बजाय बाकी सभी लोगों के। यानी इससे यह साबित हुआ कि हम एक बड़ी प्रॉब्लम में ऐसा सोचते हैं कि इतनी बड़ी चीज़ के लिए मैं भला क्या कर सकता हूँ, पर जब बात किसी एक शख्स की आती है या प्रॉब्लम जब छोटी लगे तो उस पर लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं। फोर्टीन्थ है, हम कभी ये नहीं सोचते कि कैसे सब ठीक होगा, बल्कि ज़्यादातर ये सोचते हैं कि अब तो भाई सब खत्म। यानी हमारा माइंड हमें जो बुरा होने वाला है उसे सोचने पर ज़्यादा मजबूर करता है, बजाय ये सोचने के कि ये सब कुछ ठीक कैसे होगा। फिफ्टींथ है, गुड मैनर्स एक एज के बाद कभी भी सिर्फ सीखने से नहीं आते, ये आपके अंदर शामिल होते हैं। यानी अगर किसी ने आपकी हेल्प की तो बदले में उसके लिए भी कुछ करना आपके अंदर शामिल होता है। ये वो चीज़ है जो हम पैसे से नहीं खरीद सकते। सिक्सटीन्थ है, अगर आपको किसी चीज़ को याद रखना है तो उसका टेस्ट लेकर आप उसे याद रख सकते हो। जैसे कोई एग्जाम है और कोई क्वेश्चन आपको याद नहीं हो रहा तो आप अपने आप को एग्जाम की सिचुएशन में डालकर वो आंसर लिखो, बाद में ऐसी ही प्रैक्टिस से वो चीज़ आपको याद हो जाती है।
सेवनटीन्थ है, एक इंसान अपनी लाइफ में सुकून से तो रहता है मगर वो साथ साथ नई प्रॉब्लम भी ढूंढता रहता है जिससे डील करके वो जीत सके या उसे अच्छा महसूस हो। यानी नई नई प्रॉब्लम आपके सामने अपने आप आती रहती है जो आपको उसे पूरा करने पर अच्छा महसूस करवाती है। एटीन्थ है, ज़्यादा उम्मीदें आपको ऊपर उठने का ज़्यादा मौका देती है। यानी अगर आप उम्मीद ही कम रखोगे कि बस इतना सही हो जाए तो बस उतना ही होगा, पर थोड़े ज़्यादा की उम्मीद लगाना आपको बड़े एग्जाम को पास करने के लिए परीक्षा लेता है और परीक्षा लेने से आप अपने आप को थोड़ा और एजुकेट करने पर ध्यान देते हैं। नाइनटीन्थ है, बहुत सारे लोग बहुत खुश होने से डरते हैं क्योंकि उनके अंदर ऐसी बात बैठी होती है कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए, यानी मैं ज़्यादा खुश होऊंगा तो हो सकता है कि मेरे साथ कुछ गलत होगा। अब ऐसा क्यों है ये तो नहीं बता सकते, पर हो सकता है कि पास्ट में हुई गलतियों की वजह से या पास्ट में हुई किसी इंसिडेंट की वजह से ऐसा होता हो। और ट्वेंटीथ है, किसी भी गाने का आपको पसंद आना आपके लाइफ स्टाइल से कनेक्ट करता है, यानी आप क्या सोचते हो, कैसे जीना पसंद करते हो, ये सभी चीज़ आपके फेवरेट सॉन्ग से कनेक्ट होती है। तभी आपके जितने भी फेवरेट सॉन्ग होते हैं वो कहीं ना कहीं आपसे इमोशनली या किसी भी तरह से कनेक्टेड होते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो से आपको कुछ नया, कुछ अच्छा सीखने को मिला होगा। वीडियो में कोई भी बात आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करो और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताओ कि आपको ये बातें कैसी लगी। इसके साथ ही मेरे साथ instagram पर अभी कनेक्ट हो जाओ। instagram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो प्लीज़ क्लिक करो और कनेक्ट हो जाओ। तो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।